Bounds.
Welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में रिव्यू करेंगे honda की Hornet 185 BS6 का, जिसको Honda Hornet 2.0 भी कहा जाता है। जानेंगे इसके फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस और देखते हैं कि ये बाइक आपके लिए कैसी रहेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो सबसे पहले बात करते हैं इंजन टाइप की। 4 स्ट्रोक इसका इंजन है। कूलिंग की बात की जाए तो एयर कूल इंजन है। 5 गियर इस बाइक में है। डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो 185 सीसी का इसका इंजन है। मैक्स पावर की बात करें तो 17.26 PS 8500 RPM के साथ। मैक्स टॉर्क की बात की जाए तो 16.1 NM 6000 RPM के साथ। इसका जो फ्यूल सिस्टम दिया गया है वो PGM-FI दिया गया है। स्टार्टिंग की बात करें तो ओनली सेल्फ स्टार्ट बाइक है। क्लच टाइप की बात की जाए तो मल्टीप्लेट वेट क्लच दिया गया है। अब बात करते हैं इसके टायर्स की, तो फ्रंट टायर जो है वो 17 नंबर का टायर है 110/70 के साथ, ट्यूबलेस टायर है। रियर टायर की बात की जाए तो वो भी 17 नंबर का मिलेगा 140/70 के साथ, ट्यूबलेस। अब अगर ब्रेक की बात की जाए तो इसका जो फ्रंट ब्रेक है वो डिस्क मिलेगा सिंगल चैनल ABS के साथ दो सौ छिहत्तर एम एम साइज के साथ। रियर ब्रेक की बात की जाए तो डिस्क मिलेगा 220 एम एम साइज के साथ। व्हील्स इसमें एलॉय व्हील्स मिलेंगे। फ्रेम टाइप की बात की जाए तो डायमंड टाइप फ्रेम दिया गया है। अब बात करते हैं इसके सस्पेंशन की। Front suspension upside down fork दिया गया है। रियर सस्पेंशन मोनोशॉक दिया गया है। बैटरी की बात करें तो 12 वोल्ट की 5 एच के साथ दी गई है। हेड लैम्प की बात की जाए तो एलईडी दी गई है। टेल लैम्प भी एलईडी दिया गया है विद एक्स शेप। अब बात करते हैं इसके बॉडी डायमेंशंस की, तो इसकी जो लेंथ है वो होगी दो हज़ार सैंतालीस एम एम, विड्थ होगी सात सौ तिरासी एम एम, हाइट होगी एक हज़ार चौंसठ एम एम, व्हील बेस होगा एक हज़ार तीन सौ पचपन एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस होगा एक सौ सड़सठ एम एम, सीट लेंथ की बात की जाए तो वो होगी 590 एम एम की और इसका जो कब वेट है वो होगा एक सौ बयालीस के जी। अब अगर बात करें फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो इसका जो फ्यूल टैंक है वो 12 लीटर का दिया गया है। माइलेज की बात करें तो लगभग 40 तक आपको इसका माइलेज मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके एक्स शोरूम प्राइस की, तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो होगा एक लाख तैंतीस हज़ार रुपये अप्रोक्स। अगर कलर्स की बात की जाए तो ये बाइक 5 कलर्स के साथ लॉन्च की गई है। Matte axis grey metallic, blue metallic, red metallic, igneous black और रेप्सॉल।
तो ये थी Honda Hornet 185 की फुल डिटेल्स। ओवरऑल इसके फीचर्स की बात की जाए तो काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं, पिकअप अच्छा है। पुरानी वाली Honda Hornet से इसको काफ़ी चेंज किया गया है, काफ़ी अट्रैक्टिव इसका लुक है। माइलेज को अगर देखें तो जैसा कि 185 सीसी में ये बाइक अवेलेबल है तो आपको अप्रोक्स 40 तक का माइलेज इसमें मिल सकता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और ये बाइक आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें और ट्रैफिक रूल्स को ज़रूर फॉलो करें।